नमस्कार, मैं हूँ गजानंद वर्मा, कक्षा बारह के लिए विषय अनिवार्य हिंदी, पुस्तक पीयूष प्रवाह, पाठ का नाम मानस का हंस, लेखकार अमृतलाल नागर, और इस पाठ का चौथा पार्ट चौथा पार्ट आज हम आपको पढ़ाएँगे। तो देखिएगा, इस पाठ में हम इससे पूर्व पढ़ रहे थे किस प्रकार से नत्थु नापित जब आता है उससे पूर्व एक नौकर ने आकर के तुलसीदास जी को सूचना दी कि माताजी पंडित गंगाराम के घर से आ गई है। ये सुनकर के तुलसीदास जी को अच्छा लगा और उन्होंने कहा, आप उनके खाने पीने की पूरी व्यवस्था कीजिए, किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो उनको दीजिए। ये सुनकर के तुलसीदास जी को बहुत अच्छा लगा। उसके पश्चात उनके पास में नत्थु नापित जो उन दाढ़ी सेब वगैरह बनाने के लिए आया था, पेटी लेकर बैठ जाता है, थोड़ा पानी कटोरी में डालता है। उसी समय उन्होंने कहा कि माता जी आ गई, तो इस बात को सुनकर उनको अच्छा लगा। अब उन्होंने कहा कि इस समय कलयुग आ गया है, अर्थात ये तो घोर कली काल है, ये कहा उन्होंने, और सबका मन काला हो गया महाराज। तुलसी आंखें मीचे मौन बैठे सुखानुभव कर रहे। अर्थात तुलसीदास जी ने जब नत्थु नापित की बातें अब तक सुनी, उससे उनको सुख मिला। नौकर ने आकर बताया, उनसे सुख मिला। इसके अलावा टोडर भगत, कैलाश कविया और जितने सारे जो लोग थे उनके बारे में बड़ाई कर रहे थे, उनकी चर्चा कर रहे थे, ये बातें सुन करके तुलसीदास जी को बहुत ही अच्छा लग रहा था। अब देखिएगा बात आगे बढ़ती है। तुलसी इन बातों को जानने के पश्चात आंखें बंद करके बैठे हुए थे। तुलसी आंखें मीचे मौन बैठे सुख का अनुभव करते रहे, सुख रूपी अनुभव कर रहे थे। नाथू ने बात को फिर आगे बढ़ाया, जब से माताजी काशी आई है तब से रोग लोग बाग हमसे पूछते हैं कि नत्थू माताजी अब क्या यही रहेंगी? अब हम क्या कहे सरकार? सरकार जी, अरे माताजी यहाँ रहे चाहे न रहे, भला तुम्हारे बाप का क्या जाता है? बड़ी हवेली के गोसाई महाराज भी तो गृहस्थ हैं, पर नहीं, उनको कोई कुछ नहीं कहेगा। आपके लिए लोग रोक टोक करते हैं, कहते हैं चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी पाक, ये भी तपस्या छोड़कर भोग विलास है। अर्थात वो उनकी सेव बनाते समय सारी बातें उगल देते हैं कि बड़े घर के जो गोस्वामी वो भी तो गृहस्थ हैं, उनके बारे में कोई बातचीत नहीं करते, किंतु आपके बारे में लोग बाग बातें करते हैं कि अब जब माता जी यहाँ आ गई है तो ये भी ग्रस्त को त्याग, ये भी वैराग्यों को त्याग करके दोबारा ग्रस्त हो जाएंगे भोग लालसा में। इस तरह की बातें उनके सामने करते हैं।
तुलसी के मन में संतोष और सुख का महल बालू की दीवार दीवार सा ढह पड़ा। उनके मन में जो संतोष हो रहा था, आनंद उनको मिल रहा था, पूरा आनंद, पूरा संतोष गायब हो गया। जिस प्रकार से कोई बालू का महल बनाया गया, बालू रेत का महल बनाया गया और वो धड़ाम से नीचे गिर जाए, बालू रेत का महल कितने समय तक रुक पाएगा? धड़ाम से नीचे गिर जाता है, उनके मन में गुस्सा हो जाता है, मन में विचार करता है, अरे भाई मेरा मोह, मेरा चित्त भंग करने के लिए, मेरी व्यवस्था बिगाड़ने के लिए ये रत्नावली को यहाँ क्यों लेकर आए हैं, ये सारे लोग मिल करके ऐसा मेरे साथ में क्यों कर रहे हैं। वे उत्तेजित हो गए, बोले इस प्रसंग को अब यहीं पर समाप्त कर दो नत्थू। ये जो आप कहना चाहते हैं इस प्रसंग को, इस बात को यहीं समाप्त कर दो नत्थू। सेना नाथू गोस्वामी जी का रुख देखकर सहम कर चुप चुपचाप अपने काम में लग गया, अपने काम में लग गया और तुलसीदास के मनोलोक में अंदर उठने लगा। मन रूपी लोक के अंदर आंधी आने लगे, भयंकर परेशान हुए। कभी अपने ऊपर, कभी दुनिया पर और कभी रत्नावली तथा राजा पर क्रोध आता कि वे उनकी शांति भंग करने के लिए यहाँ क्यों आए हैं। वो कभी अपने पर गुस्सा करते, अपने पर क्रोध आता, कभी राजा भगत पे क्रोध आता, कभी रत्नावली पे आता, कभी टोडर पे आता। ये सारे लोग मिल करके मेरा ध्यान भंग करने के लिए क्यों आए हैं, अर्थात मेरी शांति को दूर करने के लिए, मेरी शांति को ख़त्म करने के लिए यहाँ क्यों आए। इस तरह के विचार तुलसीदास जी के मन में चलते हैं। हजामत बनती रही, सिर और गालों पर उस तरह चलता रहा। हजामत बन रही थी, सिर गालों पर उस तरह चलता रहा, बार बार पानी मीजा जाता रहा, पर तुलसीदास का मन इन सब बाहरी क्रियाकलापों से अलिप्त होकर अपनी करुणा से आप ही विगलित होने लगा। बाहर की क्रियाकलापों में उस तरह चल रहा था, दाढ़ी मीजी जा रही थी, पानी लगाया जा रहा था, उस तरह चल रहा था, वो उनकी सेप दाढ़ी जो भी बना रहा था, ये बाहर की क्रियाकलापों को त्याग करके अंदर ही अंदर वो बड़े पिघल गए, अंदर ही अंदर बहुत व्यथित और दुखी हो गए। ये तो बाहर की चीजें हो गई, उस तरह चल रहा था, दाढ़ी बन रही थी, सेब बन रहा था, बाल बन रहे थे, सारे कुछ हो रहा था। वो अपनी आंखें बंद करके विचार कर रहे थे, तो बाहर की बातों को त्याग करके मन में विचार कर रहे थे ये क्या हो गया। और ऐसे विगलित होकर के पिघल करके रोने लगे करुणा भाव से। मन जब अपनी विगलता को सहने पाया तो अपनी आदत के अनुसार राम जी के चरणों में शांति पाने के लिए दौड़ पड़ा। हे दीन बंधु, सुख सिंधु कृपा कर, कारुणिक रघुराई, हे भगवान आप करुणा करने वाले, दया करने वाले, मुझ पे कृपा कीजिए। सुनिए नाथ, मेरा मन त्रिविध ताप से जल रहा है। ये तीन प्रकार का ताप होता है, त्रिविध ताप। कौन कौन सा त्रिविध ताप? भौतिक, दैहिक और दैविक। ये तीन प्रकार के ताप उनसे जल रहा है।
वह बोरा गया है, पगला गया है। कभी योगाभ्यास करता है तो कभी वह हठ योग विलास में फंस जाता है। वह कभी कठोर और कभी दयावान बन जाता है, कभी कठोर बन जाता है, कभी दयालु बन जाता है, कभी दीन, कभी मूर्ख, कंगाल और कभी घमंडी राजा बन जाता है। वह कभी पाखंडी बनता है और कभी ज्ञानी। हे देव, मेरे मन को ये संसार विविध प्रकार से सता रहा है। भगवान से वो आराधना करता है कि भगवान, हे देव, मेरे मन को ये लोग अनेक प्रकार से तापों से जला रहे, मैं बहुत दुखी हो गया हूँ, मेरे मन में किसी प्रकार की शांति नहीं है। अपने मन से बड़ा और क्या कहा कि हे देव, मेरे मन के संसार विविध प्रकार से सता रहा है। कभी धनवान का, कभी धन का लालच कर सताता है, कभी शत्रु में सताता है और कभी जगत को नारी में देखने लगता है। कभी वो धनवान, कभी गरीब, और कभी कभी ऐसा होता है पूरे संसार को नारी में दिखने लग जाती है, क्योंकि उसकी पत्नी की याद फिर आ जाती है। इन सब चीज़ों को त्यागने के पश्चात भी पत्नी की जो बातें हैं उनके स्मृति पटल पे दोबारा आ जाती है, भुलाने के बाद भी दोबारा आ जाती है। कभी नारी में देखने लगता है, मैं अपने मन से बड़ा दुखी हूँ रघुनाथ, मेरे मन से मैं बहुत दुखी हूँ। संयम, जप, तप, नियम, धर्म, व्रत आदि सारी औषधियाँ करके हार चुका हूँ, किंतु वह मेरे काबू में नहीं आ रहा है। कृपा करके उसे निरोग बनाइए, अपने चरणों की अटल भक्ति देकर उसे शांत कीजिए। नाथ, मैं अब बहुत बहुत तप चुका हूँ। बंद आंखों से आंसू टपकने लगे। ये सारी बातें सुनने के पश्चात उनके मन में अनेक प्रकार के विचार आते हैं। विचारों में इतने द्रवित हो जाते हैं, विचारों में इतने खो जाते हैं और विचारों में खोने के पश्चात कहा, हे भगवान, आप मुझे सही रास्ता दिखाइए, अब मैं क्या करूं। ऐसा विचार करते हुए उनकी आंखों से आंसू टपकने लग जाते हैं। उनके स्वभाव के अनुसार उनकी आंखों से अपने आप आंसू टपकने लग जाते हैं। नाथू ने जो ये देखा तो अपना उस्तरा रोक दिया। नाथू ने जब ये देखा तो उन्होंने जब अपना उस्तरा था, जो उस्तरा लगातार चल रहा था, उस्तरे के द्वारा कभी दाढ़ी, कभी बाल, कभी मूछें जो बना रहे थे, उस्तरा रुक गया और उनके आंसू को देखने लगे कि क्या करें। ये तो बाहर की क्रियाकलाप थी, आंतरिक भावना उनकी जल रही थी। तो क्या है कि नाथू भी क्या है कि एक बार उस्तरा रोक करके उनको देखने लगा, उस्तरा रोक दिया। उसके उस्तरे और हाथ का स्पर्श हटते ही तुलसीदास भारी होश में आ गए। इतनी देर से तो क्या उनको होश नहीं था, लेकिन उस तरह रुक गया, उनकी क्रियाकलापें बाहर की रुकते उनको होश आ गया।
भरी हुई आँखें खोलकर एक बार देखा, फिर पास रखे हुए अंगोछे से आँखें पोंछ कर बोले, तुम अपना काम करो नथु, मेरा मन तो राम बावला कभी हंसता है कभी रोता है। अर्थात उनकी आँखों में जो आँसू बह रहे थे, आँसू को बहते हुए देख करके नत्थु नापित ने जो अपना काम चालू कर रखा था, उनके बाल बना रहे थे, दाढ़ी बना रहा था, उन्होंने सारा काम बंद कर दिए। उन्होंने तुलसीदास जी को देखना चालू कर दिया। लेकिन वो भारी क्रियाकलाप जैसे रुकती है तो उनकी आँखें खुली, उन्होंने देखा और कहा, अरे भाई नत्थु, तुम तो अपना काम करो, मेरा मन तो राम बावला हो रहा है, अर्थात मेरा मन तो राम के प्रति इतना श्रद्धावान हो गया है, कभी रोता है कभी हंसता है, कभी रोता है कभी हंसता है, इसलिए नत्थु तुम्हें जो काम दिया गया है वो तुम काम करो। अर्थात आप मेरे बाल बनाना चाहते हैं, दाढ़ी बनाना चाहते हैं, इस तरह से जो भी आपको काम सौंपा गया उसको आप कीजिए, आप इन इस तरह की अनर्गल बातों में ध्यान न दीजिए। ऐसा तुलसीदास जी ने नत्थु नापित से कहा। और मेरा मन तो राम बावला हो रहा है। नत्थु नाथू जब अपना काम कर करके जाने लगा तो तुलसीदास बोले, जब वो पूरा काम हो गया, काम करके जाने लगा, तुलसीदास बोले, अब जो कोई तुमसे पूछे तो कह देना कि माताजी अपने मोहवश चार दिन के लिए यहाँ आई थी, शीघ्र ही चली जाएगी। जब नत्थु नापित ने उनके बाल वगैरह बना दिए, दाढ़ी बना दी, मूछें बना दी, जब वो जाने लगा तो नत्थु नापित को तुलसीदास जी ने रोकते हुए कहा, अरे भाई, अगर तुमसे अगर कोई बात करे, तुमसे कोई पूछे तो कह देना कि माताजी मोह मोहवश अर्थात उनका मन था इसलिए आ गई है, एक दो दिन में चली जाएगी। इस तरह से आप लोगों को बता देना अगर तुमसे कोई पूछे तो। मैं दूसरे गोस्वामियों की तरह अच्छा चली जाएगी। काहे महाराज, रहने दो ना। दो ही दिनों में मठ के सारे लोग उनकी बड़ाई करने लगे। गोसाई लोग तो गोसाई लोग तो गोसाई लोग तो गृहस्थी ही होते हैं, अर्थात हर रहो ना यहाँ, हम कौन से मना करते हैं, गोसाई लोग तो गृहस्थी होते हैं। मैं दूसरे गोसाइयों की तरह अनीति के चाल चाल पर कदापि नहीं चल सकता। अन्य जो गोस्वामी है वो कैसी चाल चलते हैं, मैं उस तरह से अपना जीवन यापन नहीं कर सकता, उनकी तरह मैं नहीं रह सकता। मैंने गृहस्थाश्रम का त्याग किया सो किया, मैंने गृहस्थी जीवन को त्याग दिया तो त्याग दिया, मैं उसको दोबारा नहीं अपनाना चाहता। उनके चेहरे पर हट की बड़ी अहंता दमक उठी। मन में एक निश्चय हुआ, दृढ़ निश्चय किया कि अब मैं इसका पूर्णतः से पालन करूँगा। थोड़ी देर के बाद ही उन्होंने नौकर को बुलाकर रत्नावली जी को कहलवाया कि वे शीघ्र राजापुर लौट जाएँ। थोड़ी देर बाद में नौकर नौकर को बुलाया, नौकर को बुलाकर कहा कि रत्नावली जी को कह दीजिए कि तुरंत गति से शीघ्र अति शीघ्र वे राजापुर गांव चले जाए। अर्थात राजापुर तुलसीदास जी का गांव था, वहां जाने के लिए उन्होंने कहा कि आप तुरंत गति से जाकर के उनको रत्नावली को कह दीजिए कि वे राजापुर लौट जाएं।
रत्नावली ने उसी दास के द्वारा कहलवाया कि वे उनसे मिलना चाहती है। जिस व्यक्ति ने, जिस शिष्य ने जाकर के रत्नावली को कहा कि महाराज ने कहा कि आप शीघ्र अति शीघ्र राजापुर लौट जाएँ, तो रत्नावली ने भी उसी शिष्य से कहा कि आप जाकर के उनसे कह दीजिए कि मैं एक बार उनसे मिलना चाहती हूँ। एक बार तुलसीदास जी का, एक बार तुलसी जी का जी हुआ, एक बार एक बार तुलसी जी, तुलसी का जी हुआ कि मना कर दें। फिर कहते कहते थम गए और कहा, भेज दो, कोठरी का पर्दा गिरा दो, उनके बैठने के लिए बाहर आसन भी बिछा दो। एक बार तो उनकी इच्छा हुई कि भाई मना कर दूं, किंतु बाद में सोचा चलो कोई बात नहीं, मिलना चाहते तो मिल लेते हैं। उन्होंने कहा कि कोठरी में मेरी व्यवस्था कर दो और पर्दा गिरा दो, अर्थात उनको बैठने के लिए बाहर व्यवस्था कर दो। रत्नावली आई, अपने और पतिदेव के बीच में टके हुए पर्दे को देखा, सिर झुका खड़ी हो गई। पल भर बाद हल्के से खकारा, धीरे से आवाज़ की, धीमे स्वर में कहा, जय सिया राम। अंदर बैठे हुए तुलसीदास जी ने कहा, जय सिया राम, बाहर आसन बिछा होगा, बिराजो, बाहर आसन बिछा होगा, उस पर आप बैठ जाइए। पंडित गंगाराम जी के घर पर मैंने आपके द्वारा रचित रामचरितमानस का पारायण किया था। मैंने उसे वाल्मीकि जी की कृति से श्रेष्ठ भक्ति पाया। अर्थात उन्होंने कहा, रत्नावली ने तुलसीदास जी से कहा कि मैंने आपके द्वारा रचित रामचरितमानस क्या है कि पंडित गंगाराम के घर मैंने पढ़ लिए, देख लिया है, अच्छी कृति है। तो उन्होंने क्या है कि वाल्मीकि रामायण से भी ज़्यादा अच्छी, उन्होंने कहा कि आपने तो राम, जो रामायण है, वाल्मीकि वाल्मीकि द्वारा रचित राम रामायण है, उससे भी ज़्यादा अच्छी कृति, अर्थात उससे भी ज़्यादा अच्छी रचना आपने की है। तो उनको सुनने के बाद में बड़ा सुकून मिला, आनंद मिला और कहा, आप मेरी रामचरितमानस की तुलना आदि कवि वाल्मीकि रामायण से न कीजिए। वैसे क्या है कि प्रतिलिपियाँ जल्दी जल्दी तैयार हो रही है, आपको भी एक प्रतिलिपि मिल जाएगी। तो उन्होंने क्या कहा कि आर था, मैंने उसे वाल्मीकि जी की कृति से श्रेष्ठ भक्ति प्रदायक ग्रंथ पाया। तुलसी को सुनकर संतोष हुआ। इतनी बातें सुनने के पश्चात तुलसीदास जी को संतोष हुआ। बोले, आदि कवि के परम पावर ग्रंथ से उसकी तुलना न करो देवी। आदि कवि जो तुलसी, आदि कवि वाल्मीकि है, उनसे तुलना इसकी न करो। सही चल रही है हम्म, उनसे तुलना न करो। और आदि कवि चलने दे, आदि कवि तुलसीदास जी की जो है उनसे मेरी तुलना न करो। और आदि कवि के परम पावन ग्रंथ से उनकी तुलना न करो देवी। वैसे ये जानकर मैं संतुष्ट हुआ कि तुमने ग्रंथ पढ़ लिया है। रामचरितमानस से एक प्रति, अर्थात रामचरितमानस के एक प्रति आपको दे दी जाएगी।
शीघ्र ही तुम्हारे पास पहुँच पहुँच जाएगी। टोडर प्रतिलिपि करवाने की व्यवस्था करें। अर्थात प्रतिलिपि का अर्थ पहले जो कोई एक जैसे मान लो कोई प्रतिलिपि तैयार हो जाती थी, कोई जैसे मान लो कोई भी पुस्तक जब लिखी जाती थी तो दूसरा व्यक्ति उसमें देख करके अपने हाथ पेन और कलम से लेकर के लिखता था। फिर दो हो जाती, फिर दो को दे देते, फिर चार को दे देते। लिखने वाले की कला अच्छी होती, उनसे वो लिखवाते थे। सारी जो प्रतिलिपियाँ हस्त लिखी थी होती थी। आजकल तो क्या है कि हाथ से लिखी हुई नहीं, मशीनों के द्वारा तैयार होती है, लेकिन शुरुआत के अंदर जब प्रतिलिपियाँ करते थे तो पहले एक प्रतिलिपि बनती थी, उसके पश्चात उसको देख करके दूसरी तैयार की जाती थी। महीनों लग जाते थे, वर्ष लग जाते थे। शीघ्र ही तुम्हारे पास पहुंचा दी जाएगी। टोडर प्रतिलिपियां कराने की व्यवस्था करने। रत्नावली की आंखें बरस पड़ी। कुछ देर रुककर गोसाई, तुलसी गोसाई ने पूछा, गई? कहता कुछ समय के लिए शांत हो गई तो गई। रुदन कंपित स्वर में रत्ना बोली, जा रही हूँ। मतलब रोती सी कांपती हुई रत्ना बोल रही कि जा रही हूँ। रो रही हो रत्ना? संतोष के आंसू है। अब न बहाओ देवी, नहीं तो मेरे मन का धैर्य और संतोष बट जाएगा। अर्थात मेरे मन में संतोष है, धैर्य है, मैं आपको वहाँ छोड़ करके यहाँ आ गया, तो मैं भी इस प्रयास में लगा हूँ कि मैं कुछ पाऊँ, आपके कथनानुसार मैं कुछ बनूँ। अगर तुम रोने लग जाओगी तो मेरा जो ध्यान है वो विचलित हो जाएगा, ध्यान बढ़ जाएगा और मैं विचलित हो जाऊँगा। जिस काम के लिए, जिस उद्देश्य के लिए मैं यहाँ आया हूँ वो मेरा अधूरा रह जाएगा। वो तुलसीदास जी इस तरह से उनके सामने बोलते हैं। सेवा का धर्म कठिन होता है, सेवा का धर्म बहुत कठिन होता है, क्योंकि सेवा करते करते भी उनको कुछ मिल नहीं पाता है। सेवा का धर्म कठिन होता है। कहकर गोस्वामी जी ने एक गहरी ठंडी सांस ढील दी, एक लंबी सांस ली कि सेवा का धर्म कठिन होता है। मैं भी क्या है कि भगवान का सेवक हूँ, सेवा कर रहा हूँ, ये धर्म बहुत कठिन है। इस पर चलने के लिए इंसान को बहुत कुछ करना पड़ता है। थोड़ी सी भी अगर चूक हो जाती है, थोड़ी सी भी अगर गलती हो जाती है, तो इतने दिनों से जो काम किया, इतने दिनों से जितना सारा प्रयास किया, सारा बेकार चला जाता है। और लंबी सांस ली। जाती हूँ एक भिक्षा और मांग लूँ कि मैं चली जाती हूँ, किंतु मैं आपसे एक भिक्षा मांग लूँ, मांगो। तो उन्होंने कहा, मेरी, मैं जाने से पहले आपसे एक, एक भिक्षा मांगना चाहती हूँ, जाने से पहले मैं आपसे कुछ मांगना चाहता हूँ, मांगो। मेरी मृत्यु से पहले एक बार मुझे अपना श्रीमुख दिखलाने की कृपा करें। तो उन्होंने कहा, वचन देता हूँ, आऊँगा। कहने का मतलब, जब रत्नावली इस मठ को छोड़ करके जाने लगी, रत्नावली जब मठ को छोड़ करके जाने लगी, तो उस समय उन्होंने जो आपस में वार्तालाप की, बड़ा ही हृदय विदारक वार्तालाप है, हृदय को फाड़ने वाला विचार है, क्योंकि रत्नावली को तो तुरंत आदेश मिल गया था कि अब आप यहाँ से छोड़ करके चले जाइए, कि शिष्य को कहा कि कह दीजिए कि रत्नावली इस मठ को छोड़ करके राजापुर गांव चली जाए। उन्होंने सोचा जाते समय एक बार मैं मिल तो लूँ उनसे। तो उन्होंने क्या है कि नौकर की बात को सुनकर के एक बार तो मना किया, किंतु उन्होंने ये कहा उसी नौकर को कि आप भी जाकर बता दीजिए कि मैं उनसे एक बार मिलना चाहती हूँ। तो एक बार तो उन्होंने मना किया, फिर कहा कि ठीक है आप जाकर कह दीजिए मिल लो, लेकिन व्यवस्था ये कर दीजिए कि मेरी कोठरी व्यवस्था कर दो, पर्दा गिरा दो और बाहर माता जी के बैठने की व्यवस्था कर दो। अंदर बैठ गए, आगे तो भी उनको पता नहीं लगा कि रत्नावली आ गई, लेकिन खकारा किया, जय सिया राम किया, उनको पता लगा कि रत्नावली बाहर आ गई है। तो उन्होंने पूछा रे बोलो, तो उन्होंने कहा कि आपके द्वारा रचित रामचरितमानस मैंने पढ़ लिया है। तो उन्होंने कहा कि आपके पास भी प्रतिलिपि दे दी जाएगी, वो उनकी व्यवस्था कर रहे हैं, लिखने की व्यवस्था कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा, वो रोने लग गई। तो उन्होंने कहा कि इस तरह से तुम रोने लग जाओगे तो मैं, मेरा धैर्य टूट जाएगा, मैं जो कुछ करना चाहता हूँ पूरा खराब हो जाएगा। तो उन्होंने कहा ये आंसू नहीं है, ये धैर्य के आंसू हैं। और अंत में कहा कि मैं एक आपसे भिक्षा मांगती हूँ कि जब मैं मर जाऊँ तो एक बार अपना मुखमंडल मुझे अवश्य दिखाना। तो इस बात को सुन करके तुलसीदास जी ने कहा निश्चित रूप से आपकी मृत्यु पर आऊँगा। उस समय भी एक दूसरे का मुखमंडल उन्होंने नहीं देखा। इतना सुनने के पश्चात रत्नावली अपने मठ को मठ को त्याग करके वापस राजापुर गांव में आ जाती है। इस प्रकार से आपका ये चौथा चौथा पाठ आज संपन्न होता है। Thank you, okay, bye.